Trending news and reviews pan India star Prabhas की एक्शन एंटरटेनर प्रशांत नील द्वारा रिटन और डायरेक्टेड salaar 22 दिसंबर को दुनिया भर में फाइनली काफी स्क्रीन शेयरिंग की लड़ाई के बाद रिलीज हो गई है। फिल्म दो भागों में रिलीज होगी और पहले का नाम Salaar part one ceasefire है। dunki को इस फिल्म से ज्यादा स्क्रीन मिले, लेकिन क्या salaar फिर भी dunki से ज्यादा सक्सेस ले पाएगी? जानते हैं आज के इस रिव्यू वीडियो में। Salaar part one ceasefire Khansaar नामक एक फिक्शनल किंगडम पर आधारित कहानी है। यह बचपन के दो सबसे अच्छे दोस्तों की कहानी है, जो बड़े होकर सबसे बड़े दुश्मन बन जाते हैं। कहानी इतनी बड़ी थी कि राइटर डायरेक्टर नील ने इसे दो पार्ट में बनाने का डिसीजन लिया। देवा उर्फ salaar और वरदराज मन्नार की दोस्ती, विश्वास, सैक्रिफाइस और रिवेंज की कहानी है salaar। इस फिल्म का फर्स्ट हाफ बहुत ही जबरदस्त एक्शन और ट्विस्ट से भरपूर है। Prabhas की एंट्री पे लोग पागल हो जाएंगे। इतनी जबरदस्त एंट्री Prabhas की अब तक किसी भी फिल्म नहीं देखी होगी। वहीं पृथ्वीराज ने सबको अपनी एक्टिंग से खुश कर दिया है। बहुत जबरदस्त परफॉर्मेंस दिया है पृथ्वीराज ने इस फिल्म में। बाकी कास्ट का काम भी बढ़िया है। फिल्म में बहुत सारे सीक्वेंस एक्शन आपको केजीएफ से इंस्पायर मिलेंगे। डायरेक्टर प्रशांत नील ने हाल ही में खुलासा किया कि salaar उनकी 2014 की कन्नड़ फिल्म उग्राम और उनकी हिट फिल्म फ्रेंचाइजी केजीएफ का मिश्रण है। सीबीएफसी द्वारा एडल्ट सर्टिफिकेट प्राप्त फिल्म की टाइमिंग दो घंटे पचपन मिनट तय की गई है। ऐसा कहा जाता है कि फिल्म को एडल्ट सर्टिफिकेट प्राप्त हुआ है क्योंकि इसमें कई intense fight sequences, blood baths, violence भी शामिल है। कहा जाता है कि सीज फायर 400 करोड़ रुपए के भारी भरकम बजट पर बनाई गई है। अब देखना यह है कि क्या ये फिल्म dunki को हराकर जीत जाती है या फिर हार जाएगी। मैं इस फिल्म को फोर स्टार दूंगी। देन आप कमेंट्स में बताइए आपको फिल्म कैसी लगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो शेयर, सब्सक्राइब और लाइक करें। मैं आपसे अगले वीडियो में मिलूं।